उदाहरण बारह। दिया है कोण O बराबर कोण P बराबर नब्बे अंश। भुजा एम एन सर्वांगसम भुजा क्यू आर, भुजा ओ एम सर्वांगसम भुजा पी क्यू। सिद्ध करना है त्रिभुज एम ओ आर सर्वांगसम त्रिभुज क्यू पी एन।
अब उदाहरण बारह हमारे सामने है बच्चों, इसे भी हम हल करने की कोशिश करते हैं। आप देख रहे हैं आपके सामने एक आकृति दी हुई है जिसमें दो त्रिभुज आपको दिखाई पड़ रहे हैं, त्रिभुज एम ओ आर और त्रिभुज क्यू पी एन। और इसमें जो जानकारियां हमें दी हुई हैं उसको हम क्रमशः देखें। यहाँ पर कोण ओ और कोण पी बराबर है और समकोण है। यहाँ आप जो कोण देख रहे हैं ओ, इसे आप एम ओ आर भी कह सकते हैं, वो समकोण है। और उसी तरह से कोण पी, जिसे आप कोण क्यू पी एन भी पढ़ सकते हैं, ये भी समकोण है। तो इन दोनों त्रिभुजों में दो कोण तो समकोण दे दिए हुए हैं और एक चीज़ दी हुई है, एम एन और क्यू आर बराबर है। रेखाखंड एम एन की लंबाई और रेखाखंड क्यू आर की लंबाई आपस में बराबर है। अब देखिए यहाँ पर इसने पूरे त्रिभुज की बात, पूरी इस भुजा की बात नहीं की, केवल इस टुकड़े को बताया कि ये बराबर है इस टुकड़े के, इसके बारे में कुछ बात नहीं कर रहा है। और तीसरी चीज़ ओ एम बराबर पी क्यू दी हुई है। ये जो समकोण बनाने वाली एक भुजा है ओ एम और क्यू पी, इस त्रिभुज की भुजा ओ एम इस त्रिभुज की भुजा क्यू पी के बराबर, क्यू पी के बराबर है। अब आप सोचिए कि आप यदि सर्वांगसम सिद्ध करना है तो क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए। आपके सामने दो समकोण दिखाई पड़ रहे हैं दोनों त्रिभुजों में, तो ये तो पता चलता है कि हमने जो सर्वांग समता के बारे में पढ़ा था कि यदि दो त्रिभुजों में दो कोण समकोण है और कर्ण बराबर है और कोई एक और भुजा उनके बराबर है तो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। तो एक चीज़ इसका हम आधार बना सकते हैं, ये समझ में आता है। लेकिन जो आपके सामने दिक्कत है कि यहाँ जो विकर्ण है एम आर और इस त्रिभुज का विकर्ण क्यू एन, ये बराबर नहीं दिया हुआ है। केवल इस टुकड़े के बारे में बात कर रहा है कि क्यू आर और एम एन बराबर है या सर्वांगसम है। तो आप कर्ण के बारे में कैसे बात करेंगे? तो इस चीज़ को आपको इसमें सोचना है और यदि आप इतना कर लेते हैं तो आपके लिए काम बहुत आसान हो जाता है। देखिए, आपका ध्यान मैं इस एन आर के हिस्से की तरफ लेके आता हूँ। ये जो एन आर है वो ऐसा हिस्सा है जो दोनों त्रिभुजों में मौजूद है, यानी उभयनिष्ठ है दोनों त्रिभुजों में। और यदि आप इस एम एन में एन आर को जोड़ दें तो वो क्यू आर और आर एन के योगफल के बराबर होगा। तो आप देख रहे हैं कि इस तरह से आप दोनों विकर्णों को भी बराबर सिद्ध कर सकते हैं। तो कुछ इन सारी इन सारी चीज़ों को हम इकट्ठा करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो हम पहले लिखें, जैसा हम लिखते हैं हल करने के लिए, त्रिभुज, इस त्रिभुज के नाम लिखेंगे और इस त्रिभुज का नाम लिखेंगे त्रिभुज एम ओ आर। हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं, ओ बीच में रख रहे हैं हम, तो त्रिभुज एम ओ आर और त्रिभुज हम यहाँ से शुरू करेंगे क्यू पी एन। यहाँ भी हमने समकोण को बीच में रखा, त्रिभुज क्यू पी एन। इन दोनों त्रिभुजों में हम देखने जा रहे हैं कौन कौन सी चीज़ें बराबर हैं। तो पहली चीज़ जो आपको एकदम साफ साफ दिखाई पड़ रही है कि दो समकोण हैं, इनको हम लिखें तो अब कोण लिखेंगे हम, कोण एम ओ आर, कोण एम ओ आर। अब आप देखेंगे यहाँ पर भी एम ओ आर हमने लिखा है और यहाँ भी हमने एम ओ आर लिखा है। ये त्रिभुज के बारे में बात करता है और ये कोण के बारे में बात कर रहा है। जब हम कोण एम ओ आर कह रहे हैं इसका मतलब इस कोण के बारे में बात हो रही है जो एम ओ आर के रूप में भी लिखी जा सकती है। तो कोण एम ओ आर बराबर है दूसरे त्रिभुज के कोण पी के बराबर। इसे आप पूरा लिखेंगे कोण क्यू पी एन, कोण क्यू पी एन। यहाँ पर भी देखिए क्यू पी एन त्रिभुज भी बता रहा है और क्यू पी एन कोण भी बता रहा है। जब हम त्रिभुज क्यू पी एन कह रहे हैं इसका मतलब क्यू पी एन ये पूरी आकृति, और जब हम कोण क्यू पी एन कह रहे हैं इसका मतलब कोण क्यू पी एन ये कोण। तो एक चीज़ हमने बराबर देख ली और दूसरी चीज़ जो यहाँ पर दी, दी हुई है हमें ओ एम बराबर पी क्यू, इसे भी हम लिख लें। ये वाली भुजा ओ एम इस भुजा पी क्यू के बराबर है, तो भुजा एम ओ बराबर भुजा क्यू पी। ये दोनों जानकारियां हमें दी गई थी, दी गई हैं। अब चलिए एक बात और दी हुई है कि एम एन बराबर है क्यू आर के, इसे भी हम लिखें एम एन बराबर है क्यू आर के। ये दिए, ये भी दिया हुआ है हमें, ये दिया हुआ है। अब आप इसमें देखिए, यदि हम एन आर को दोनों में शामिल करें, इस एन आर के टुकड़े को दोनों शामिल करें जो इस त्रिभुज का भी हिस्सा है और इस त्रिभुज का भी हिस्सा है, तो हमें क्या मिलेगा? हम इसे लिखेंगे M N plus N R बराबर क्यू आर। ये जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ है इसको लिखें पहले क्यू आर धन एन आर। एन आर को आप चाहें तो आर एन भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हम इसे आर एन लिखेंगे। तो अब आपको एम एन धन एन क्यू को देखना होगा। एम एन धन N N R, sorry M N धन एन आर को हम देखें, एम एन धन एन आर, ये हम इस पूरे के बदले एम आर लिख सकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर इस तरह से आएगी। देखिए एम एन और एन आर के बदले हम इस पूरी लंबाई को एक साथ लिख रहे हैं, एम आर बराबर, इसे देखें आप, क्यू आर धन आर एन, क्यू आर धन आर एन, इसकी जगह पर आप पूरा पूरा क्यू एन लिख सकते हैं। इसे भी लिख दें क्यू एन अब आप देखिए, आपको मिला एम आर और क्यू एन दोनों बराबर है। तो एम आर इस त्रिभुज की विकर्ण वाली भुजा है और क्यू एन इस त्रिभुज की विकर्ण वाली भुजा है। तो हम कह सकते हैं कि अब दोनों त्रिभुजों में तीन जानकारियां हैं जो समान हैं। ये कोण इस कोण के बराबर है, समकोण, एक भुजा दूसरे त्रिभुज की इस भुजा के बराबर है और पहले त्रिभुज का विकर्ण एम आर दूसरे त्रिभुज के विकर्ण क्यू एन के बराबर है। तो इन तीन जानकारियों के आधार पर आप कह सकते हैं कि समकोण, जिसको हम राइट एंगल कहते हैं, हाइपोटेनियस जिसे आप विकर्ण कहते हैं, और कोई एक भुजा, ये तीन चीज़ें यदि दो त्रिभुजों में बराबर है तो त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। तो हम इसके आधार पर लिखें त्रिभुज एम ओ आर सर्वांगसम है त्रिभुज क्यू पी एन के, क्यू पी एन के। और देखिए यही हमें सिद्ध करना था, एम ओ आर सर्वांगसम क्यू पी एन, और ये आपने सिद्ध कर लिया। तो ये आपका उदाहरण बारह था और इसे आप इस तरह से हल करेंगे। एक बार खुद से भी कोशिश करके आप देखिए, आप इसे कर पाएंगे।
कुछ करके देखें। पहला, नीचे दिए गए समद्विबाहु त्रिभुजों में x का मान ज्ञात कीजिए। दूसरा, दिया है BC सर्वांगसम AC तथा कोण एक बराबर 140 अंश, तो कोण दो, कोण तीन तथा कोण चार का माप ज्ञात कीजिए। तीसरा, दिए गए चित्र में x का मान ज्ञात कीजिए।